आप सभी का स्वागत है success key98 में। और आज आप सभी का ssc chsl का सेकेंड शिफ्ट का आपका, अ, 1st Shift का एग्जाम था। और अगर आज के पेपर को देखा जाए तो आप बोल सकते हो इस पेपर के लिए एक वन वर्ड कि पेपर आज का आसान था। इस बात से कोई भी डिनाई नहीं करेगा। अगर थोड़ा बहुत भी पढ़कर गए थे तो पेपर आपको इजी लग रहा होगा आज के एग्जाम का, खास कर कर जीके वाला पोर्शन पूरा करंट से क्वेश्चन छपा छपाया आया हुआ है। मैं आपको सारे क्वेश्चन दिखाऊंगा। और एक बात, इसका संपूर्ण पीडीएफ आपको success key98 के टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम पर सर्च मारिएगा successkey98 आपको मिल जाएगा। और हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर कर आप वहां पर किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही में। तो देखते हैं आज का जो क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जाम के वो क्या है। और सारे क्वेश्चन ना, जो भी क्वेश्चन मैं करवाता हूं, कोई भी क्वेश्चन फेक नहीं, जेन्युइन क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आज बनते हैं। पहला क्वेश्चन क्या था यहां पर, तो पहले ये इंग्लिश में नेशनल होगा, N A T I O N A L, national emergency is included in which of the following article of the Indian constitution, यानी वित्त आपातकाल में भारत संविधान के निम्नलिखित में से किसमें इसका उल्लेख किया गया है? तो अनुच्छेद 360 में सभी को पता है। या अब ये क्वेश्चन इतना पॉपुलर है, इतना बार आप लोगों ने पढ़ा है, एसएससी का एग्जाम अगर तैयारी कर रहे हो, बताओ ये क्वेश्चन आपने कितना बार पढ़ा होगा, कितना बार आपने एग्जाम दिया होगा मॉक टेस्ट में इस क्वेश्चन को लेकर। ये क्वेश्चन एग्जाम में बना था। अगला क्वेश्चन था हमारे सामने कि फोटो इलेक्ट्रिक रे का आविष्कार किसने किया था? तो हेनरिक रोडलफ हर्ट्ज ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, थर्ड खेलो इंडिया गेम कहां पर हुआ था? बताओ। सीजीएल के एग्जाम में 2-3 बार पूछा गया, इतना पॉपुलर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है जो आपका गुवाहाटी में हुआ है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में था। अगला क्वेश्चन हमारे सामने था, यहां पर मुझे डाउट है, बहुत जन बोल रहे हैं भैया दोनों क्वेश्चन एग्जाम में था, कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं भैया एक क्वेश्चन था। मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूं, आप दोनों देखकर जाना। यहां पर बोल रहे हैं भारत में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो आप सभी को पता है सबसे बड़ा उत्पादक अगर बात करें भारत में तो कौन सा राज्य है? आंध्र प्रदेश। अगर बात करें विश्व भर में तो ऑस्ट्रेलिया भी था एक समय, साउथ अफ्रीका, लेकिन बात करूं अभी करंट का तो कजाकिस्तान, यह भी याद रखिएगा। कुछ बोल रहे हैं भैया वर्ल्ड का भी आया था और इंडिया से भी आया था, तो दोनों आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 19, अमिताभ बच्चन।
सीजीएल के एग्जाम में दो तीन बार आया, फिर से पूछा गया, यानी क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, ये आप बोल सकते हो। जैसे कल के शिफ्ट में मैंने देखा था शशि थरूर वाले क्वेश्चन, करम योध ग्रंथ को लेकर क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, सर गैरीफील्ड सोबर्स ट्रॉफी किस राज्य में से संबंधित है? किस खेल होगा, किस खेल से होगा, किस खेल से संबंधित है, ये आपको बताना था। और एक बात और, यहां पर क्वेश्चन क्या पूछा गया था थोड़ा मैं आपको क्लैरिफाई कर दे रहा हूं। ये तो पहले आप सभी को पता है, यह जो सर गैरीफील्ड सोबर्स है बहुत बड़े महान प्लेयर वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर थे, आप सभी को पता है अगर आप क्रिकेट प्रेमी है तो। तो ये खेल तो आपका क्रिकेट से जुड़ा हुआ है, लेकिन क्वेश्चन क्या बोला गया था पहले आप ये सुन लो। एग्जाम में क्वेश्चन एग्जैक्ट आपसे पूछा क्या था कि सर गैरीफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जो है, आ, ये जो आपका ट्रॉफी मतलब ये जो पुरस्कार है, ये जो अवार्ड है, ये किसको दिया गया था 2019 में? क्वेश्चन ये था, सर गैरीफील्ड सोबर्स ट्रॉफी पुरस्कार, ये नहीं, ये जो ट्रॉफी है वो किसको दिया गया था? तो इंग्लैंड के महान ऑलराउंडर बेन स्टोक्स को ये पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, क्वेश्चन ये था आपके एग्जाम में, ये नहीं था कि ये ट्रॉफी जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन ये था ये पुरस्कार किसको दिया गया है 19 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर कौन है? हालांकि चार होते हैं, लेकिन जो आपको ऑप्शन में देखने को मिला वो क्या था आपका माइकल पात्रा। ठीक है, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर माइकल पात्रा को नियुक्त किया गया है, ये आपका ऑप्शन में था और यही आपका सही आंसर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारे सामने था, ब्लैक बक का वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक नेम आपको बताना था। तो एक क्वेश्चन आप बोल सकते हो आपको अनकॉमन देखने को मिला है 25 में एक क्वेश्चन। अगला प्रश्न हमारे सामने, एशियन युवा खेल 2021 का स्थल यानी वेन्यू कहां पर है, ये आपसे एग्जाम में पूछा है। एशियन यूथ गेम्स 2021 का वेन्यू कहां पर होने वाला है? चाइना में होने वाला है। मैंने Current Affairs के क्लास में आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन में ये सब चीज बताया है रात को 11:30 बजे। करंट के जितने भी क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं ना, आप ये बिल्कुल नहीं बोल सकते कि भैया आपका पढ़ाया हुआ क्वेश्चन नहीं आ रहा है, आप बोल ही नहीं सकते ये बात। अगला प्रश्न हमारे सामने है, डायनामाइट का आविष्कारक कौन है, ये आपको एग्जाम में पूछा है। तो अल्फ्रेड नोबेल, ये सब आप ये नहीं बोल सकते भैया बहुत हार्ड है, क्योंकि पॉपुलर क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन है, जो तैयारी कर रहा है उनको ये सब क्वेश्चन पता है ऑलरेडी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कथक डांस जो है वो किस राज्य से संबंधित है, ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। तो सभी को पता है कहां से, उत्तर प्रदेश। ठीक है, कथक डांस उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी दोबारा रिपीट हुआ, यानी आप बोल सकते हो आज के पहले शिफ्ट में बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। मैंने अभी आपको दिखा दिया 3 से 4 क्वेश्चन जो दोबारा रिपीट हो रहे हैं। ये क्वेश्चन भी सीजीएल में पूछा जा चुका है।
चीफ कौन है डिफेंस स्टाफ का? पहला बार ये पोस्ट दिया गया किसको? बिपिन रावत को, ठीक है। दोबारा भारतीय सेना के रक्षा कर्मचारी के प्रमुख कौन बने हैं? तो बिपिन रावत। अगला प्रश्न हमारे सामने, एक कंप्यूटर से आपका क्वेश्चन बना है, एक जीबी बराबर कितना एमबी? तो सभी को पता है हजार चौबीस एमबी होता है। मोबाइल यूज करते हैं, डाटा यूज करते हैं, तो इतना तो इंफॉर्मेशन भैया हम लोग गैदर कर कर रखे हैं अपने पास। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो बी आर अंबेडकर। आप बताओ आप सभी इसमें, अब बोलेंगे भैया ये क्वेश्चन तो अनकॉमन आ गया। अगर आप एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तैयारी कर रहे हैं और आप तैयारी करते हुए आप ये क्वेश्चन पढ़े नहीं होंगे, ये हो ही नहीं सकता। आप किताब खोलते होंगे, मॉडल सेट, प्रैक्टिस सेट, तो आपको ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं देखने को कितनी बार मिला होगा। यानी आप बोल सकते हो आज के पहले शिफ्ट में अनकॉमन पेपर ना के बराबर आ रहा है। बहुत सारे क्वेश्चन आपको कॉमन मिल रहे हैं फ़र्स्ट शिफ्ट में, और खास कर कर क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, ये भी आप बोल सकते हो आज के शिफ्ट में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, दुरंद कप 2019 का विजेता टीम कौन है? तो ये टीम, तो ये कप किसने जीता? तो ये जीता आपका गोकुलम केरला फैन क्लब ने, ठीक है। और हाँ एक बात और, एग्जाम में अगर ये पूछता आपसे दुरंद कप जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो आप सभी क्या बोलते? आप सभी बोलते भैया ये फुटबॉल से जुड़ा हुआ गेम है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यहां पर पूछा था आप, आपसे काला आजार यह किसके कारण होता है? तो यह प्रोटोजोआ के कारण होता है आपका काला आजार, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने था, 2019 में एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत की रैंक क्या थी? ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। What was India rank in Asian Athletes Championship in 2019? तो इंडिया का रैंक था आपका चौथा। पहले पर कौन था? पहले पर आपका चीन है, चाइना है। सब क्वेश्चन करंट में आपको करवाया गया है। अगला क्वेश्चन है, देखो ये सारे क्वेश्चन करवाया हुआ है और आज के पहले शिफ्ट को अगर अच्छे से एनालाइज किया जाए तो आप बोल सकते हो करंट का, करंट अफेयर का जो वेटेड है, जो क्वांटिटी है वो बहुत ज्यादा है फ़र्स्ट शिफ्ट में। आप देख पा रहे हो करंट से कितने क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन रहे हैं। यहां पर बोल रहा है आप सभी को कि महिला world champion, world chess championship कौन जीता है 2019 का? तो इंडिया की ही महिला कोनेरू हम्पी ने ये खिताब जीता है। क्वेश्चन करवाया हुआ है ये वाला भी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, हार्ड डिस्क किस प्रकार का स्टोरेज है? तो सेकेंडरी स्टोरेज है आपका हार्ड डिस्क। Easy question. अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कथकली में कितने कला रूप होते हैं, यानी कितने फॉर्म्स होते हैं? How many art form are there in Kathakali? तो आप क्या बोलेंगे? 5 फॉर्म्स, ठीक है।
तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आया हुआ था। इसका पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, फटाफट जाकर वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। और खास कर कर क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो रहा है, मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि, और हाँ थोड़ा, और मैं हमेशा बोलता हूं आपको कुछ नहीं पढ़ना है। अगर बोला जाए तो लास्ट सात आठ सात आठ महीने का तो करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है और मैंने आपको एक एक क्वेश्चन पानी की तरह करवा दिया है। और लेकिन मैं अगर आप लास्ट टाइम पर मुझसे पूछोगे भैया लास्ट टाइम हम क्या कर सकते हैं, तो मैं बोलूंगा नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक आप रट्टा मार लो, रट मार लो, ये काम बन जाएगा और ज्यादा आपको कुछ नहीं करना है करंट की बात करें तो, ठीक है। शाम को मैथ का क्लास मैं दूंगा और हर एक शिफ्ट का रिव्यू मैं आपको देता रहूंगा ताकि आपको एक बेसिक आइडिया मिल पाए कि कहां से कौन सा क्वेश्चन ज्यादा किस पर फोकस करना है किस कैटेगरी में, ठीक है ना। सो जितने भी आने वाले शिफ्ट है, जितने भी मेरे भाई बहन का, सभी को बेस्ट ऑफ लक। एग्जाम बहुत अच्छे से आप सभी देना, ठीक है। चलिए।